Statistics की सीरीज़ को पढ़ते हुए आप साथ साथ नोट्स तो बना रहे हैं, लेकिन आपको जितने भी रिसोर्सेज हम रोज़ाना के लेक्चर के अंदर आपको पढ़ा रहे हैं वो एक जगह पे हम अपलोड भी कर रहे हैं। वो जगह कौन सी है, मैं यहाँ पे आपके सामने अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ और इस स्क्रीन के अंदर आपके पास गूगल पे आपने जाना है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद और codanics पे आपने चले जाना है। codanics हमारी वेबसाइट है, ठीक है। जैसे आप उस वेबसाइट पे जाएंगे then you have to see this statistics. आपके हेडर के पास एक इस तरीके से statistics का लिंक आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे day one, day two and then day three ये इस तरीके से आ रहा है और आप देख सकते हैं कि day one, day two and day three आपके पास यहाँ पे ऐसे शो होगा, ठीक है। और ये डे थ्री के जितने भी हमारे नोट्स हैं, surrogate end points, true and error scores, reliability and validity, triangulation और मेजर बाय मेजरमेंट बायस, जो आज हमने पढ़ना था लेकिन इसको कल में मैं मूव कर रहा हूँ। तो ये जो लेक्चर्स हैं मैं ऐसे रोज़ाना की बेस पे अपलोड करता जाऊँगा। डे वन को आपने देखा है, राइट क्लिक करके ओपन कर लें। डे थ्री पे आना है तो surrogate end point, true error, reliability, triangulation research, measurement bias. तो ये वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं इन्हें एक्सप्लोर कर सकते हैं। और बिलीव मी इतने हैंडी डैंडी नोट्स हैं ना कि आपको ईजीली समझ आने वाली है। और मेरी कोशिश ये है कि इसको और भी हैंडी बनाया जाए। और अगर आप ये साइड पे आने वाली एड से थोड़े से मुतनफ़र हो रहे हैं सो don't do it यार, कुछ भी आपका नहीं जाता। जो रिसोर्स है आपको बिल्कुल क्लीन वे में सेंटर में मिल रहे हैं। अगर आपका दिल करे तो एड्स पे क्लिक भी कर लें, it will benefit us, but on the other side अगर आप नहीं भी करते don't worry about that, कम अज़ कम इन्हें ऑफ ना करें। सो यहाँ पे डे टू है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे पास जो डे टू का सारे का सारा कंटेंट है यहाँ पे है। फिर डे थ्री का सरोगेट एंड पॉइंट ये लिखा हुआ है मैंने, और ट्रू एंड एरर स्कोर्स ये यहाँ पे आ गए हैं। इनकी एप्लीकेशन कौन कौन सी हैं, टाइप वन एरर क्या होती है, टाइप टू एरर क्या होती है, और कौन कौन सी चीज़ें कहाँ कहाँ पे हेल्प करती हैं, वो सारा कुछ आ गया। रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी पे पूरे का पूरा ये आर्टिकल है, बड़े आसान अल्फाज के अंदर आप एक दफ़ा पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। मैंने कुछ चीज़ें स्किप की हैं जैसे methods to access reliability, methods to access validity और चैलेंजेस कौन कौन से होते हैं, ये आपने खुद से पढ़ने हैं, इस वजह से मैंने ये आपको दिखाया। And then triangulation and research, ये सारे का सारा टॉपिक यहाँ पे बड़े ईजी वे में मैंने सारा एक्सप्लेन किया हुआ है। तो रोज़ाना की बेस पे आपको इस तरीके से नोट्स भी साथ में मिल जाया करेंगे, बट आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जब आप लेक्चर सुने सो प्लीज़ साथ ही आप कम अज़ कम जो statistics है इसका नोट्स उस दिन के आपको पहले इंशाल्लाह मैं अपलोड कर दिया करूँगा, कोशिश करूँगा, तो आप यहाँ से ओपन कर लीजिए करें, ठीक है। अब आप में से कितने लोग जो हैं यहाँ पे इसको ओपन करके बैठे हैं, सो आपने प्लीज़ सरोगेट एंड पॉइंट के एंड पे जाके आपने कमेंट सेक्शन के अंदर अपना कमेंट लिखना है कि आपने जब रीड कर लिया इसे। ट्रू एंड एरर स्कोर के नीचे भी आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं व्हेन यू फिनिश रीडिंग, और रिलायबिलिटी के अंदर भी। सो जितने भी स्टूडेंट्स इनरोल्ड हैं हमारे कोर्सेज के अंदर, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ ये इस तरह आर्टिकल्स को पढ़ के उनके नीचे कमेंट ज़रूर किया करें, दैट शोज़ कि आप इसको पढ़ रहे हैं। मुझे भी मोटिवेशन चाहिए आपको फ्री में टीच करने की, आपके सामने आने की, आपको पढ़ाने की, चीज़ें समझाने की। और अगर मैं सादा भी समझाता हूँ तो इट्स फाइन, लेकिन अगर मोटिवेशन होगी ना उसका लेवल ही और होगा। जैसे वो बाबर आजम कहता है ना, लेवल ही और है, तो यहाँ पे भी लेवल ही और है, ठीक है जी। ओके, तो codanics dot com, simple W W W dot C O D A N I C S codanics dot com, link description में है। प्लीज़ ये आर्टिकल्स यहाँ से सीखते जाएं और जितने भी लेक्चर्स हैं हमारे six months of A I and data science के कोर्स के अंदर भी अपलोड हो रहे हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द इसको पूरे कोर्स के अंदर कंपाइल करके भी आपको मिल जाएगा, राइट।